हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Biostar Gold Capsule के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा शारीरिक कमजोरी, खून की कमी, इसके अलावा नसों में कमजोरी होने की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में इसे बहुत ज़्यादा डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल मेडिसिन है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Biostar Gold Capsule के फ़ायदे, नुकसान, इसमें हर एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन के बारे में जानने वाले हैं। क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, क्या डोज है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Biostar Gold Capsule, जो कि माइक्रो लैब्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। 10 कैप्सूल की पैकिंग में अवेलेबल हो जाती है। प्राइस की बात करें तो यह आपको 100 से 110 रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाती है। Biostar Gold Capsule में आपको क्या क्या कॉम्बिनेशन मिलते हैं, तो जैसे कि alpha lipoic acid, chromium, vitamin B twelve जिसे साइनोकोबालामिन कहा जाता है, Flax Seed Oil जिसे लिनसीड के नाम से भी जाना जाता है, फॉलिक एसिड, लाइकोपेन, पायरिडॉक्सिन जिसे विटामिन बी सिक्स कहते हैं, जिंक, सेलेनियम जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशनों से मिल करके इसे बनाया गया है। अब बात करते हैं इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या बेनिफिट है, किन किन पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। तो पहला कॉम्बिनेशन है सेलेनियम, जो कि है एक तरीके का बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, जो कि हार्ट के डिसीज़ को होने के चांसेस को कम करता है, मेंटल डिसीज़ को क्योर करता है, इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है, अस्थमा को कम करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, थायराइड ग्लैंड फंक्शन को इम्प्रूव करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो इन सभी कंडीशनों में सेलेनियम काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा इसमें अगला कॉम्बिनेशन है जिंक, जो कि यह नर्वस सिस्टम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी जैसे पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं पायरिडॉक्सिन, जिसे विटामिन बी सिक्स कहा जाता है। इसके अलावा इसमें आपको विटामिन बी ट्वेल्व मिल जाता है, जो कि यह दोनों ही कॉम्बिनेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं हमारी बॉडी के लिए। यह एनीमिया की प्रॉब्लम को कम करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। खून की कमी होती है तो उन सभी पर्पज़ पर जो में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है, सेल्स को डिवीज़न और फॉर्मेशन करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ यह ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल कम होती है तो उनको भी इम्प्रूव करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। स्किन को हेल्दी बनाता है, मसल्स की वीकनेस को दूर करता है, मांसपेशियों को मजबूत करता है। तो इन सभी पर्पज़ों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन बी सिक्स। अब बात करते हैं alpha lipoic acid. Alpha lipoic acid जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ओबेसिटी की समस्या होती है, मोटापा होता है तो उनको कम करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा बॉडी में से टॉक्सिक को निकालने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ इसमें आपको डायबिटिक न्यूरोपैथी की समस्या होती है तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि डायबिटीज़ के पेशेंट्स लंबे समय तक दवा लेते हैं, उनके कारण नसों में कमजोरी या नसों में दर्द होने लगता है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। या नॉर्मल व्यक्ति को भी नसों में कमजोरी या नसों में दर्द, मांसपेशियों में कमजोरी होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी Alpha-Lipoic Acid काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। किसी भी प्रकार का कोई जख्म जल्दी नहीं भर रहा होता है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं।
विटिलिगो की समस्या होती है, त्वचा में डिस्कलरेशन होता है, तो उन सभी पर्पज़ों में भी Alpha-Lipoic Acid काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अब बात करते हैं जो अगला कॉम्बिनेशन है लाइकोपेन। लाइकोपेन जो कि यह स्किन, बोन्स और विज़न के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, आंखों से जुड़ी समस्याओं को क्योर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसके साथ ही साथ ब्लड की डेफिशिएंसी होती है बॉडी में, तो उनको भी यह पूरी करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अब बात करते हैं Flax Seed Oil, जिसे लिनसीड के भी नाम से जाना जाता है। यह खास तौर पे डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है, पाचन शक्ति को मजबूत करता है, कब्ज की समस्या को दूर करता है और जो भी बैड कोलेस्ट्रॉल होते हैं उनको यह बाहर निकालने में मदद करता है। तो इन सभी कंडीशनों में Flax Seed का काफ़ी फ़ायदेमंद है। फॉलिक एसिड है जो कि इसका खास तौर पे इस्तेमाल प्रेग्नेंट लेडीज़ करती हैं, जो कि जो भी न्यू बॉर्न बेबीज़ पल रहे होते हैं गर्भ में, उनको यह अच्छे से डेवलपमेंट करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। स्पाइन को अच्छे से डेवलप करता है, बेबी को ग्रोथ करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है फॉलिक एसिड। तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा खून की कमी की समस्या में भी इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसके अलावा जो व्यक्ति अल्कोहलिक होते हैं, जो ज़्यादा शराब पीते हैं, उनमें फॉलिक एसिड की डिफिशियंसी के कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। मानसिक विकार होना, मन का चिड़चिड़ापन रहना, डाइजेस्टिव सिस्टम बिगड़ जाना, तो उन सभी पर्पज़ों में इसे यूज़ करने के लिए दिया जाता है फॉलिक एसिड। तो इन सभी पर्पज़ों का, इन सभी कॉम्बिनेशनों का मल्टीपल पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, बहुत से फ़ायदे हैं, इन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जा सकता है। बात करते हैं इस दवा का क्या डोज है, तो डोज दिन में एक बार रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद गुनगुने पानी या ताज़ी पानी के साथ आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट से ज़रूर कंसल्ट करें, उसके बाद ही आप इसे इस्तेमाल करें। अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं उस कंडीशन में भी आप डॉक्टर के देख रेख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही इस्तेमाल करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, त्वचा में जलन होना, खुजली होना, रेडनेस होना, लाल चकत्ते, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, मुंह का सूखना, चक्कर आना, इस तरीके का साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकता है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो किसे नहीं लेना है। अगर आप किसी भी प्रकार के कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है, आप किसी भी प्रकार के कोई पेशेंट हैं, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था Biostar Gold Capsule के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.